Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं इंफ्रारेड के बारे में बता रही हूँ कि इंफ्रारेड किरण से यानी इंफ्रारेड रेंज से कैसे चिकित्सा की जाती है। यह विद्युत चिकित्सा के अंतर्गत आता है दोस्तों। इससे पहले मैं इससे संबंधित electrotherapy यानी विद्युत चिकित्सा से रिलेटेड चार वीडियो बना चुकी हूँ। ये पांचवा वीडियो है इंफ्रारेड किरण के बारे में। दोस्तों, इंफ्रारेड किरण क्या है, इससे कैसे चिकित्सा किया जाता है, इसके बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए दोस्तों। तो चलिए जानते हैं इंफ्रारेड किरण क्या है, इंफ्रारेड रेंज रेंज क्या है। दोस्तों, यह एक ऐसी चिकित्सा विधि है कि इसका उपयोग मुलायम ऊतकों की चोटों के लिए किया जाता है, विशेषकर उन मुलायम ऊतकों की चोटों कि जब मुलायम ऊतकों की चोटों में सूजन खत्म हो जाती है तब हम इंफ्रारेड किरण का उपयोग करते हैं। जबकि दोस्तों, जब सूजन खत्म हो जाने के बाद इंफ्रारेड किरण का प्रयोग किया जाता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। जबकि सूजन को कम करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? डायपर्स थेरेपी का, जिसका मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। ये इंफ्रारेड किरण का प्रयोग किसमें होता है? जब मुलायम ऊतकों की चोटों में जब सूजन खत्म हो जाती है तब इसका प्रयोग किया जाता है। इसमें विद्युत चुम्बकीय तरंगों का प्रयोग किया जाता है, जिसमें यह किरणें किसी भी गर्मी प्रदान करने वाले उपकरण जैसे कि सूर्य, विद्युतीय हीटर आदि से ली जाती है। किससे ली जाती है किरणें? विद्युत चुंबकीय तरंगों का प्रयोग करके इंफ्रारेड किरण में चिकित्सा किया जाता है। और यह किरणें किससे ली जाती है? कोई भी गर्मी प्रदान करने वाले उपकरण जैसे कि सूर्य हो गया, विद्युत हीटर हो गया आदि से ली जाती है। विशेष रूप से इन किरणों की दोस्तों जो लंबाई होती है, इन तरंगों की जो लंबाई होती है 40 लाख एम्पियर से 7700 एम्पियर यूनिट होती है। विशेष रूप से इंफ्रारेड लैंप का प्रयोग इसमें किया जाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है, जिससे यह किरणें प्रकाशित होकर स्वयं उत्सर्जित होती हैं। किससे प्रकाशित हो रही है वो? सूर्य के प्रकाश से, विद्युतीय हीटर से। एक लैंप का प्रयोग किया जाता है जो वह प्रकाशित होकर स्वयं उत्सर्जित होती है।
इसका उपयोग चोटग्रस्त भाग के लिए रोज 10 से 20 मिनट तक किया जाता है, किया जाना चाहिए। अगर इन किरणों को त्वचा पर 90 डिग्री कोण से डाला जाए तो सबसे अधिक प्रभावशाली होता है। यानी कि कहने का तात्पर्य है कि अक्सर इसको 90 डिग्री कोण पर ही डालना चाहिए जहां पे चोट लगी है, तो ज्यादा प्रभावशाली होता है। यह किरणें दो प्रकार के उपकरणों से निकाली जाती है। ये दो प्रकार कौन कौन से हैं? पहला है अप्रकाश युक्त उपकरण यानी नॉन ल्यूमिनस इक्विपमेंट। दूसरा है प्रकाश युक्त उपकरण यानी ल्यूमिनस इक्विपमेंट। इन दोनों के बारे में एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अप्रकाश युक्त उपकरण नॉन ल्यूमिनस इक्विपमेंट। इस उपकरण में दोस्तों चालीस हजार एम्पियर यूनिट तरंग लंबाई की इंफ्रारेड किरण उत्सर्जित होती है। इसकी भेदन क्षमता दशमलव एक एम एम से एक एम एम तक होती है। इस उपकरण में ज्वलनशील पदार्थ के लिए तार का प्रयोग किया जाता है और जब इस तार में धारा प्रवाहित किया जाता है तो इससे ऊष्मा उत्सर्जित होती है। इसमें आठ एम एम व्यास वाली ट्यूब का प्रयोग किया जाता है जो कि एक विद्युत इंसुलेटर का कार्य भी करती है तथा ऊष्मा की एक अच्छी चालक भी होती है। दूसरा है प्रकाश युक्त उपकरण यानी ल्यूमिनस इक्विपमेंट। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसकी तरंग की लंबाई औसतन दस हजार एम्पियर यूनिट होती है। देखिए प्रकाश युक्त की कितनी थी, चालीस हजार एम्पियर यूनिट। इसकी कितनी होती है प्रकाश युक्त उपकरण की तरंगों की लंबाई दस हजार एम्पियर यूनिट होती है तथा यह साठ से एक हजार वोल्ट तक धारा विद्युत प्रवाह को ग्रहण करके सहन करती है। इसमें एक बल्ब का प्रयोग किया जाता है जिसमें निष्क्रिय गैस भरी रहती है और टंगस्टन तार का फिलामेंट इसमें लगा रहता है जिसमें बार बार ठंडा और गर्म होने की अच्छी सहनशीलता होती है। बल्ब के सामने एक लाल रंग का कांच रखा जाता है जो कि पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेता है। इसकी भेदन क्षमता अप्रकाशीय युक्त उपकरणों की अपेक्षा अधिक होती है। अब बात करेंगे कि इंफ्रारेड किरण यानी इंफ्रारेड रेज की चिकित्सा का प्रभाव क्या होता है।
तो यह मांसपेशियों के ऐंठन को कम करता है, दर्द में आराम दिलाता है, चयापचय क्रिया को बढ़ाने में सहयोग करता है, क्योंकि इसका संबंध ऊष्मा से होता है। त्वचा या ऊतकों में रक्त परिसंचरण को बढ़ाता है। अगर गलती से ताप अधिक बढ़ जाए तो ऊतकों को नुकसान हो सकता है, त्वचा रोग होने की संभावना होती है। गंदे पदार्थों को मांसपेशियों में रक्त द्वारा बाहर निकाला जाता है। पसीने की ग्रंथियों के ताप को यह बढ़ाता है। तो दोस्तों ये था इंफ्रारेड रेंज के बारे में, जिसके बारे में आई होप कि आपको समझ में आया होगा। आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए दोस्तों। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में यानी पार्ट सिक्स में अल्ट्रा वायलेट रेंज के बारे में बताऊंगी। दोस्तों यहाँ से आपका खत्म हो जाएगा अल्ट्रा वायलेट के बाद, जिसके बाद मैं डोपिंग के बारे में पूरा एक एक टॉपिक बताऊंगी कि डोपिंग क्या है, डोपिंग में कितने इंस्ट्रूमेंट होते हैं एंड डोपिंग में आज तक कितने खिलाड़ी डोपिंग के चलते उनको अवार्ड नहीं दिया गया है, कब डोपिंग शुरू हुआ, कब इसका टेस्ट शुरू हुआ, कब सबसे पहली बार उसका प्रमाण मिला, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी दोस्तों। एंड दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।